नमस्कार। आज निर्णय का दिन है और जैसे कि आप सभी को मालूम है कि पांच राज्यों के चुनाव नतीजे आज आना थे और बारी बारी से नतीजे आना चालू भी हो गए हैं, जिसमें से सबसे बड़े सूबे की बात करें तो मध्य प्रदेश में बीजेपी की जो हालत हुई है वो इस समय चर्चा का बड़ा विषय बनी हुई है और सीट फंसी हुई भी है। बीजेपी की इस समय वर्तमान में जो हालत है वो है 108 सीटों पर बीजेपी है, बढ़त बनाए हुए वहाँ पर कांग्रेस जो 111 सीटों पर इस समय बढ़त बनाए हुए है और अन्य के खाते में 11 सीटें जा रही हैं। वहीं राजस्थान की बात करें तो बीजेपी इस समय 77 पर है, कांग्रेस वहाँ अंठानवे पे है और अन्य 24 पर हैं। छत्तीसगढ़ की बात करें तो बीजेपी 21 पर है, कांग्रेस तिरसठ पर है और अन्य 6 पर दिखाई दे रहे हैं। तेलंगाना में जो हालात हैं उसके हिसाब से पूरी तरीके से टीआरएस इक्यावन सीटों पर आई है और सेकंड पर वहाँ पे कांग्रेस अपनी बढ़त बनाए हुए है और कांग्रेस के वहाँ पर तेईस सीटें आई हुई हैं, अन्य पाँच पर है। ऐसी मिजोरम की बात करें तो एन एन एफ चौबीस पर वहाँ पर बढ़त बनाए हुए है और कांग्रेस छः और अन्य पर दस। तो यह पूरे पांच ही राज्यों की वर्तमान की अपडेट है। अब बात करते हैं कि बहुमत के करीब कौन-कौन सी पार्टियां पहुंची हैं। तो कांग्रेस में पूर्ण बहुमत अभी किसी को प्राप्त नहीं हुआ है। एक बार बीजेपी ने पूर्ण बहुमत का आंकड़ा छुआ था, लेकिन उसके बाद लगातार एक कांटे की टक्कर वहां पर मध्य प्रदेश में हम आपको देखने को मिल रही है। कभी नौ, एक सौ नौ, एक सौ दस, कभी एक सौ दस, एक सौ बारह, एक सौ चौदह, इसी पर एक पूरा सा गिनती चल रही है और कभी बीजेपी आगे कभी कांग्रेस आगे हो रही है। तो बीजेपी और कांग्रेस में जो कांटे की टक्कर देखी जा रही है वो मध्य प्रदेश के अंदर देखी जा रही है। राजस्थान की बात करें तो बिल्कुल एक तरफा चुनाव हो गया है, वहाँ पर भी अभी बहुमत प्राप्त नहीं कर पाई है कांग्रेस, लेकिन सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभर कर सामने आई है कांग्रेस और वहाँ पर सौ सीटें कांग्रेस वर्तमान में पा चुकी है और पचहत्तर पर बीजेपी है, अन्य चौबीस पर हैं। छत्तीसगढ़ में बीजेपी का हाल बहुत ही ख़राब है। रमन सिंह की सरकार वहाँ से ये मानिए कि जनता ने नकार दिया है उनके लिए और उनतीस उन्नीस सीटों पर वो सिमट के रह गए हैं। पैंसठ पर वहाँ पर कांग्रेस है, अन्य में छः। तो यह कुछ चीज़ें सामने आई हैं। और बाकी का जो तेलंगाना में आपको पता ही है कि टीआरएस के साथ कांग्रेस बनाएगी तो टीआरएस वहाँ पे आई है। और मिजोरम में भी वही स्थिति है। मिजोरम में टीआरएस तेलंगाना में टीआरएस की है और मिजोरम में बीजेपी की सपोर्टिव पार्टी वहाँ पे आई है, कांग्रेस को वहाँ पर सुपड़ा साफ हो गया है। तो ये सब पूरा चुनावी आकलन लग गया है। वहीं मायावती जी की बात करें तो मायावती जी ने सभी विधायकों के लिए दिल्ली बुला लिया है और उन्हों उनका सीधा कहना यह रहा है कि हम कांग्रेस के साथ में रहेंगे और उनको सपोर्ट करेंगे। अब देखने वाली बात यही होगी कि कौन सी जगह जहाँ जहाँ बीजे कांग्रेस बढ़त बनाए हुए वहाँ निर्दलीय किस तरीके से वो अपना सपोर्ट देते हैं। और कांग्रेस ने जो अभी कुछ दिन पहले जो एक मीटिंग रखी थी, वह दिखाने के लिए कोशिश की गई थी कि सभी हम लोग एकजुट हैं, शायद उसका उन्हें फ़ायदा मिलता हुआ भी नज़र आ रहा है। और बीजेपी का यह कहीं ना कहीं जो कार्यकर्ताओं की अनदेखी बीजेपी ने की है, उसका यह परिणाम उन्हें सामने दिखाई दे रहा है। कई जगह जनता की आवाज़ को ना समझते हुए और जो नौकरशाही हावी हुई है उसके मद्देनज़र रखते हुए यह बीजेपी को कई पर जो वोट बैंक की जो स्थिति आज आप देख रहे हैं, इसका ही परिणाम नज़र आ रहा है। बीजेपी ने कई वादे किए जो ज़मीनी हकीकत में नहीं दे पाए, या कुछ जो कर्मचारी हैं उन्होंने जो सरकार की जनहितकारी स्कीमों को बदनाम करते हुए और अपना एक खुद का एक एजेंडा जो तमाम पार्टियों को सपोर्ट करते हैं, वो बीजेपी के खिलाफ में कार्य करता हुए कार्य करते हुए नजर आए। उसका परिणाम वोट बैंक के तौर पे आपको इस समय दिखाई दे रहा है और ये हर जगह की इस तरह इस समय हालत है। और वर्तमान में फिर एक बार नज़र डालें तो राजस्थान में बीजेपी पचहत्तर और कांग्रेस सौ पर है और आपकी एमपी में कभी भी बीजेपी आगे और कभी कांग्रेस आगे हो रही है। बीजेपी इस समय मध्य प्रदेश में अपनी बढ़त बना चुकी है और कांग्रेस एक सीट नीचे आ गई है। मतलब दस ग्यारह नौ दस, दस ग्यारह नौ दस का जो एक आंकड़ा है ये बहुत दिलचस्प है। और कहीं ना कहीं जो शिवराज सिंह चौहान की वहाँ पर एक इमेज है, वो वहाँ पर काम करती हुई नज़र आ रही है। शिवराज सिंह चौहान एक पॉपुलर नेता हैं और जनता उन्हें उन पर भरोसा भी करती है। उन्होंने एक बीमारी राज्य को एक विकासशील राज्य के तौर पर प्रमोट भी किया है और उन्होंने उसको करके भी दिखाया है। तो यह जो कि एक उनके फेवर की बात है। बाकी जो केंद्र की कुछ इस जन का जो योजनाएँ हैं उनमें जिस तरीके से भ्रष्टाचार फैला है और जनता को उन स्कीमों के माध्यम से जो परेशान किया गया है, उसकी वजह से वहाँ पर मध्य प्रदेश में जो भी वोट बैंक, जो भी ग्राफ गिरा है वो केवल केंद्र की स्कीमों के कारण गिरा है, ना कि प्रदेश सरकार की स्कीमों के कारण। और केंद्र की कई स्कीमें ऐसी हैं जहां पर प्रदेश सरकार को झुकना पड़ा और उन्हें उसका खामियाजा भी भुगतना पड़ रहा है इस रिजल्ट में। तो अभी के लिए इतना ही। जैसे ही और कुछ अपडेट आती है तो मैं आपके सामने पुनः उपस्थित हूँगा। मैं सौरभ गोस्वामी, मैं आपसे सभी से यह विनती करता हूँ कि आप अभी तक अगर मेरा यूट्यूब चैनल आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और ऐसे ही राजनीतिक हलचल और जनता से जुड़े हुए मुद्दों को लिए आप मुझसे जुड़ने के बाद आपको ये सब चीज़ें सामने आती रहेंगी। और इसी के साथ कुछ समय बाद फिर मैं एक नए अपडेशन के साथ, नए अपडेट के साथ आपके सामने चुनावी अपडेट लेकर फिर आऊँगा। इसलिए।